का हमारा Topic है संविधान के महत्वपूर्ण अनुच्छेद। मैं इस एक ही video में संविधान के जितने भी महत्वपूर्ण अनुच्छेद हैं सभी को cover कराऊंगा, इसलिए ये video हो सकता है थोड़ी लंबी बने, पर विश्वास रखिएगा जब video को पूरा आप एंड तक देख लेंगे तो आपका इस Topic से क्वेश्चन गलत नहीं होगा, क्योंकि मैं बहुत ही सिस्टमेटिक वे से और trick से आपको समझाऊंगा। इसलिए बिना देरी किए हुए चलिए video को शुरू करते हैं। चलिए video की शुरुआत करते हैं और हम समझना शुरू करते हैं संविधान के महत्वपूर्ण अनुच्छेद के बारे में। अक्सर हम क्या गलती करते हैं कि जितने भी अनुच्छेद हैं इन्हें बीच बीच में से पढ़ना शुरू कर देते हैं, जिस करके ये हमें याद नहीं रहते। पर इस video में मैं आपको पूरा सिस्टमेटिक वे से इसे पढ़ाऊंगा और जो भी है सबको मैं जहां पर ज़रूरत पड़ेगी trick से बताऊंगा। तो ये video काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है आपके लिए, तो चलिए इसको शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि संविधान में 22 भाग, तीन सौ पचानवे अनुच्छेद और 12 अनुसूचियाँ हैं। ये पहले मैंने आपको बता दिया। इससे पहले मैंने इसकी दो video अपलोड कर दी है पॉलिटी की, अगर आपने नहीं देखी तो उस video को भी जरूर देख लेना। तो इसमें कितने भाग हैं? 22 भाग, तीन सौ पचानवे अनुच्छेद और 12 अनुसूचियाँ। हालांकि अब इसके अनुच्छेद बढ़कर 470 हो गए हैं, पर मूल रूप से ये तीन सौ पचानवे अनुच्छेद ही हैं। कैसे? क्योंकि तीन सौ पचानवे ए, तीन सौ पचानवे बी, तीन सौ पचानवे सी ऐसे करके ये जुड़कर लगभग 470 हो चुके हैं। पर हमें याद रखना है कि ये 22 भाग, तीन सौ पचानवे अनुच्छेद और 12 अनुसूचियाँ ही हैं। अब हम इसकी शुरुआत करते हैं। तो इसके पहले हम देखते हैं कि 22 भाग हैं, तो पहला भाग, पहले भाग में 1 से लेकर 4 अनुच्छेद हैं और इसमें क्या है तो संघ एवं उसके राज्य क्षेत्र का वर्णन है। तो जैसे आप कोई भी किताब पढ़ते हैं तो सबसे पहले उसमें क्या होता है, उसकी इंट्रोडक्शन होती है। इसी प्रकार जो भारत का संविधान है, ये भारत किसी भी गणतंत्र देश के लिए, लोकतंत्र देश के लिए उसका जो संविधान है सबसे पवित्र पुस्तक होती है उसकी। तो जो भारत का संविधान है इसमें भी पहले इंट्रोडक्शन ही होगी भारत की। तो पहले अनुच्छेद में क्या है, तो पहले अनुच्छेद में बताया है कि भारत राज्यों का संघ है, इंट्रोडक्शन है। दूसरे अनुच्छेद में बताया है कि नए राज्यों का प्रवेश किया जा सकता है, मतलब जो नए राज्य हैं अगर भारत में शामिल होना चाहते हैं तो अनुच्छेद 2 के तहत इसमें शामिल हो जाएंगे, जैसे कि सिक्किम को हमने भारत में शामिल किया था। और अनुच्छेद 3 में क्या बताया गया है कि राज्यों के क्षेत्रों और सीमाओं और नामों में परिवर्तन किया जा सकता है, मतलब किसी भी राज्य की अगर सीमा है उसको बढ़ाया घटाया जा सकता है और उसके नाम में परिवर्तन किया जा सकता है। तो ये तीन अनुच्छेद आपको याद रखने हैं, ये इंपॉर्टेंट है पहले भाग में। उसके बाद हम देखते हैं भाग दूसरा। तो भाग दूसरा में 5 से लेकर 11 अनुच्छेद हैं, जिसमें नागरिकता का वर्णन है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार पूछा गया है कि नागरिकता का वर्णन किसमें है। तो ऑप्शन में ऐसे दिया होता है कि 5 से लेकर 11 अनुच्छेद, 11 से लेकर 16 अनुच्छेद, तो आपको कैसे पता चलेगा कि कौन सा अनुच्छेद है। तो इसे याद करने की बहुत ही अच्छी trick है। तो इसे आपको कैसे याद रखना है, इसकी trick है नागपंचमी। नागपंचमी से आप याद रख सकते हैं कि 5 से लेकर 11 अनुच्छेद तक नागरिकता का वर्णन है। कैसे? तो देखिए नाग, नागपंचमी का नाग यानी कि नागरिकता का वर्णन, और पंचमी तो पंचमी मतलब कि 5 अनुच्छेद से ये शुरू है, पांचवें अनुच्छेद से शुरू है ना नागरिकता का वर्णन, 5 से लेकर 11 तक। तो नागपंचमी से आप इसे याद रख सकते हैं कि नागपंचमी जब भी आपके दिमाग में आए तो नागरिकता का नाग और पंचमी मतलब कि 5 से शुरुआत हुई है। उसके बाद हम देखते हैं भाग तीसरा। तो भाग तीसरे में 12 से लेकर 35 अनुच्छेद तक है और इसमें मौलिक अधिकार यानी कि फंडामेंटल राइट्स का वर्णन है।
तो इसके ऊपर मैं एक स्पेशल वीडियो बना दूंगा पूरे मौलिक अधिकार के ऊपर, क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पर इसमें अभी हम, हमें इतना ही जानना है कि भाग तीसरे में मौलिक अधिकार का वर्णन है। तो मौलिक अधिकार कौन कौन से हैं, जैसे कि समानता का अधिकार हो गया, स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार और संवैधानिक उपचारों का अधिकार। तो अभी हमें इतना जानना है कि बारह से लेकर पैंतीस तक मौलिक अधिकार हैं। उसके बाद हमें देखना है कि भाग चार ए, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, चार नहीं इतना है, चार ए, चार ए और इसका जो अनुच्छेद है वो इक्यावन ए। इसमें मौलिक कर्तव्य का वर्णन है कि जैसे कि जो हमारा संविधान बना है, संविधान में हमारी भलाई के लिए बहुत से कानून हैं, पर जनता का भी तो ये फर्ज बनता है कि उसके देश के प्रति, तो इसलिए हमारे कुछ मौलिक कर्तव्य भी निर्धारित किए गए हैं। ये मैं कहाँ से ले गया है, तो ये, ये स्रोत जो है ये रूस से लिया गया है मौलिक कर्तव्य, मैंने आपको पिछली video में बताया था। जिसके रिलेटेड ये भी पूछा जाता है कि किसकी सिफारिश पे मौलिक कर्तव्य को संविधान में जोड़ा गया, क्योंकि इसे बाद में जोड़ा गया था। तो स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर वर्ष उन्नीस सौ छिहत्तर में, याद रखिएगा वर्ष उन्नीस सौ छिहत्तर में बयालीसवें संविधान संशोधन, मतलब संविधान में अमेंडमेंट किया गया था और बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत इसे संविधान में शामिल किया गया था, किसे, मौलिक कर्तव्य को। ये सब कुछ पूछा जाता है कि किस संविधान संशोधन के तहत और कौन सी समिति की सिफारिश पर, तो स्वर्ण सिंह समिति थी और बयालीसवां संविधान संशोधन था। तो चार ए के बाद अब हम आगे देखते हैं भाग पाँच और भाग छः। इसको साथ ही साथ याद करेंगे, क्योंकि साथ ही साथ इसको आप याद करोगे तो बहुत ही आसानी से याद हो जाएगा। मैं trick से आपको बताऊंगा। तो भाग पाँच में है बावन से लेकर एक सौ इक्यावन अनुच्छेद और भाग छः में है एक सौ बावन से लेकर दो सौ सैंतीस अनुच्छेद। ये आपको नहीं भी पता होगा तो काम चल जाएगा, क्योंकि मेन क्या पूछा जाता है मैं आगे आपको बताता हूँ। तो भाग पाँच में मेनली है राष्ट्रपति के बारे में बताया गया है और भाग छः में राज्यपाल, क्योंकि दोनों एक ही जैसे हैं। केंद्र में जो भूमिका राष्ट्रपति की होती है वही किसी भी राज्य में भूमिका राज्यपाल की होती है, इसलिए मैं इसको साथ साथ cover कर रहा हूँ, क्योंकि इस तरह आप पढ़ेंगे तो आपको ज़्यादा देर तक याद रहेगा। तो राष्ट्रपति का सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट अनुच्छेद बावन, इतनी बार एग्जाम में पूछा गया, हर बार शिफ्ट में पूछा ही जाता है कि राष्ट्रपति का पद किस अनुच्छेद में वर्णन है, तो अनुच्छेद बावन में। तो इसको आप याद कैसे करेंगे, तो मैं इसको आपको याद करने का तरीका बताता हूँ। तो इसको याद करने की एक trick है, देखिए अगर आप कोई चीज़ इमेज से याद करते हैं ना तो वो आपके माइंड में ज़्यादा देर तक रहती है, सबकॉन्शियस माइंड में आपके बैठ जाती है और वो चीज़ आप ज़्यादा तरीके याद, देर तक याद रख सकते हैं। इसलिए मैं आपको इसे इमेज से याद कराऊंगा। तो आप देख रहे हैं ना अनुच्छेद बावन है, इसी डिजिट से हमें याद होगा राष्ट्रपति पद के बारे में। देखिए जो ये दो देख रहे हैं ना, ये अब दो दो ऐसा लग रहा है जैसे किसी के आगे झुका हुआ है, गिड़गिड़ा रहा है। वो आगे आप देख रहे हैं ये पाँच, पाँच मतलब राष्ट्रपति। जब भी आपके दिमाग, क्योंकि जब भी आपको ये आएगा ना तो ऑप्शन ऐसे आएगा बावन, ऑप्शन तिरपन, चौवन, मतलब साथ साथ वाले आएंगे और आपसे पूछा जाएगा कि राष्ट्रपति पद का वर्णन किस में है, तो आपको देखते ही पता लगना जाना चाहिए कि जो इसके आगे जो दो है वो आपको ऐसा लग रहा है ना कि झुका हुआ है, और आपको पता है राष्ट्रपति के हाथ में बहुत पावर होती है, वो चाहे तो किसी की फांसी की सज़ा भी माफ़ कर सकता है। तो जो दो है वो अलग रहा है कि आगे उसके गिड़गिड़ा रहा है और माफ़ी मांग रहा है, और जो पाँच है आपको देख रहे हैं ना बैठा हुआ है। तो इससे यह पता लगता है कि जो राष्ट्रपति का पद है अनुच्छेद बावन में, ये एक trick है जिससे आप इसको याद रख सकते हैं। उसके बाद देखते हैं अनुच्छेद तिरपन। अनुच्छेद तिरपन में क्या है, राष्ट्रपति का पद है तो उसके पास शक्तियाँ भी होंगी और कार्य भी होंगे। तो अनुच्छेद तिरपन में शक्ति और कार्य का वर्णन है।
उसके बाद देखते हैं अनुच्छेद चौवन, चौवन निर्वाचन। देखिए इसकी राइमिंग बैठी ना, चौवन निर्वाचन। तो अनुच्छेद चौवन में क्या है कि राष्ट्रपति का निर्वाचन कैसे किया जाना है, ये उसमें बताया गया है। और उसके साथ हम देखते हैं राज्यपाल का। तो राज्यपाल का भी आप साथ ही में याद करिएगा, बस इसमें क्या करना है, प्लस एक जोड़ना है। तो जैसे बावन है, बावन में क्या हुआ तिरपन, जो आपने एक जोड़ा वो उसके आगे लगा देना है, क्योंकि राष्ट्रपति और राज्यपाल साथ ही साथ चलते हैं, इसीलिए बावन है, बावन में एक जोड़ देना, तिरपन, तिरपन के आगे आप एक लगा देंगे, तो ये राज्यपाल का पद हो गया। और अनुच्छेद तिरपन में क्या था, शक्ति कार्य, तो इसके अनुच्छेद एक सौ चौवन में शक्ति कार्य, इसमें भी क्या करना है, तिरपन में एक आपको जोड़ना है, एक चौवन हो गया और वही एक उसके आगे लगा देना है। उसके बाद इसमें चौवन में निर्वाचन था, इसमें पचपन में निर्वाचन है, चौवन में आपको एक जोड़ना है और वही एक इसके आगे लगा देना है। तो इन तीनों से आप ये तीनों साथ साथ याद कर रहे हैं, देखा कितनी आसानी तरीके से। और ये सभी छः के छः पूछे जाते हैं, आप एक ट्रिक से सबको याद कर सकते हैं। बस आपको क्या करना है, जैसे आपको ये इमेज से याद रहेगा ना राष्ट्रपति पद के बारे में, तो आपको पता होगा राष्ट्रपति का पद है बावन पे, तो आगे उसकी शक्ति है, उसके बाद निर्वाचन है। तो बावन में आपने एक जोड़ा, कितना हुआ तिरपन, जो आपने एक जोड़ा वो उसके आगे लगा देना एक सौ तिरपन, तो उसमें राज्यपाल का पद है, उसके आगे उसके शक्ति कार्य हैं, उसका निर्वाचन है। इसे आप दोनों याद रख सकते हैं। उसके बाद हम राष्ट्रपति के आगे देखते हैं कि निर्वाचन तो हो गया और राष्ट्रपति को हटा हटाया कैसे जाएगा, क्योंकि यह तो लोकतंत्र है, आप मतलब यहाँ पर कोई भी सिक्योर नहीं है, हर आदमी के पीछे कोई ना कोई बैठा है उसको हटाने के लिए। तो अब इसमें देखते हैं अनुच्छेद इकसठ, ये भी कई काफ़ी बार पूछा गया है, महाभियोग। तो महाभियोग इसके द्वारा राष्ट्रपति को उसके पद से हटाया जा सकता है महाभियोग के द्वारा। महाभियोग के बारे में मैं और, आपको और भी बताता हूँ कि महाभियोग किसी भी सदन में लाया जा सकता है, चाहे राज्यसभा हो या लोकसभा हो। और महाअभियोग लाने से चौदह दिन पहले राष्ट्रपति को सूचित करना पड़ता है, मतलब जब भी महाभियोग लगा लाना है उसे चौदह दिन पहले राष्ट्रपति को यह सूचित करना पड़ता है कि भाई साहब आप पे महाभियोग लगने वाला है। तो अनुच्छेद इकसठ के बाद अब हम देखते हैं अनुच्छेद बहत्तर, ये भी काफ़ी बार पूछा गया है, क्षमादान। मैंने आपको बताया ना कि राष्ट्रपति के पास ये पावर होती है कि वो किसी को भी क्षमा कर सकता है, तो इसको भी आप कैसे याद करेंगे, बस दो दो से आपको बस यही इमेज आनी चाहिए कि जो दो है वो झुका हुआ है और गिड़गिड़ा रहा है, सात आप देख रहे हैं राष्ट्रपति खड़ा हुआ है, राष्ट्रपति के आगे वो गिड़गिड़ा रहा है कि मुझे क्षमा कर दो, तो इससे आप याद रख सकते हैं क्षमादान। बावन कैसे पता लगता है कि दो तो आपको पता है कि दो है आगे तो मतलब राष्ट्रपति से रिलेटेड है, और उस पर पाँच बैठा हुआ है, तो ये राष्ट्रपति का पद है, वो राष्ट्रपति को बैठाया गया है, और बहत्तर में वो खड़ा हुआ है और उसके सामने दो गिड़गिड़ा रहा है कि मुझे क्षमा कर दो, तो इससे आप नंबरों से खेल सकते हैं। तो उसके बाद हम देखते हैं अनुच्छेद एक सौ तेईस अध्यादेश, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अध्यादेश कि अध्यादेश में क्या होता है कि जब लोकसभा और राज्य राज्यसभा की बैठक ना चल रही हो और देश में किसी ज़रूरी कानून की आवश्यकता होती है तो राष्ट्रपति हस्ताक्षर करके कानून बना सकते हैं, पर मंत्रिमंडल की सिफारिश पर ही वो कानून बना सकते हैं, क्योंकि मतलब मंत्रिमंडल प्रधानमंत्री ही उनकी सिफारिश पर ही ये कानून बनता है। सी आपको पता होना चाहिए कि भारत में कानून कैसे बनते हैं। आपको पता है तीन स्टेप होते हैं, पहले स्टेप में लोकसभा में पारित होना चाहिए, फिर राज्यसभा में, फिर उसके बाद राष्ट्रपति के हस्ताक्षर होने चाहिए। कितने स्टेप हैं, एक दो तीन, बस इसी से आप याद भी रख सकते हैं। देखिए एक दो तीन, तो एक दो तीन सीधे ही तीनों स्टेप हटा के सीधे राष्ट्रपति के साइन करा के सीधा कानून बन जाता है। मतलब ये ट्रिक हो गई, एक दो तीन, तीन स्टेप होते हैं, पहला लोकसभा, फिर राज्यसभा, फिर राष्ट्रपति। पर अध्यादेश लाकर क्या किया जाता है, इसको खत्म करके सीधा राष्ट्रपति के हस्ताक्षर कराए जाते हैं और कानून बना दिया जाता है।
तो अनुच्छेद 123 के बाद हम देखते हैं अनुच्छेद 143। तो अनुच्छेद 143 में क्या है कि राष्ट्रपति को अगर कानूनी सलाह की आवश्यकता होती है तो वो सीधा सुप्रीम कोर्ट से सलाह ले सकता है। पर आपको यह भी याद रखना है कि, कि ये क्वेश्चन पूछा गया कि अगर वो सलाह देते हैं तो क्या वो मानने के लिए बाध्य है राष्ट्रपति, तो आपको ये याद रखना है कि वो बाध्य नहीं है। वो मतलब सुझाव ले सकते हैं, पर ये नहीं है अगर उन्होंने कोई सजेशन दे दी सुप्रीम कोर्ट ने तो राष्ट्रपति उस पर बाध्य नहीं है, वो चाहे तो माने या चाहे तो ना माने। तो आपको याद रखना है 143। ये सभी मैं आपको राष्ट्रपति के रिलेटेड बता रहा हूँ, इसलिए मैंने एक हेडिंग में सारे cover कर दिए कि जो भी राष्ट्रपति से रिलेटेड है और ये राज्यपाल वाले। उसके बाद हम देखते हैं उपराष्ट्रपति, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति। तो उपराष्ट्रपति का वर्णन है अनुच्छेद 63 में। किसमें? अनुच्छेद 63 में। तो उसमें बताया गया कि एक उपराष्ट्रपति होगा। और अनुच्छेद 64 में क्या बताया गया है कि राज्यसभा के सभापति के रूप में वो कार्य करेगा। तो जो उपराष्ट्रपति होगा, आप देखेंगे जो राज्यसभा का सभापति होता है वह भी उपराष्ट्रपति होता है। और मैं आपको एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बताता हूँ कि जो उपराष्ट्रपति होता है उसे अपने पद के लिए कोई तनख्वाह नहीं मिलती, मतलब उसे कोई सैलरी नहीं मिलती, पर जो राज्यसभा में वो सभापति के रूप में कार्य करता है उसके लिए उनको वेतन मिलता है। तो जो उपराष्ट्रपति को अपने पद के लिए वेतन नहीं मिलता, जैसे राष्ट्रपति को वेतन मिलता है उनके पद के लिए राज्यपाल को मिलता है, पर उपराष्ट्रपति को उनको पद के लिए वेतन नहीं मिलता, बल्कि जो वो राज्यसभा में सभापति के रूप में होते हैं उसके कार्य के लिए उनको वेतन मिलता है। ये आपको याद रखना है। तो हमने राज्यपाल देख लिए, राष्ट्रपति देख लिए, अब हम देखेंगे प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री। ये साथ साथ हम cover कर रहे हैं। यही होता है कि सिस्टमेटिक वे से पढ़ना, जिससे आप अनुच्छेदों को काफ़ी ज़्यादा देर तक याद रख सकते हैं। तो हम देखते हैं प्रधानमंत्री। तो सबसे पहले हम देखते हैं अनुच्छेद 74, 75, 76, ये तीनों प्रधानमंत्री से रिलेटेड हैं। तो इसे आप याद कैसे रखते हैं? पहले तो आपको पता होना चाहिए कि जो प्रधानमंत्री होते हैं, अनुच्छेद 74 में जो मंत्रिमंडल होता है ये राष्ट्रपति की सहायता के लिए बनाया होता है, मतलब राष्ट्रपति की सहायता के लिए मंत्रिमंडल का गठन किया जाता है, पर जो इसके हेड होते हैं वो प्रधानमंत्री होते हैं। जैसा कि आपको पता है कि भारत में जो राष्ट्रपति हैं वो तो नाम मात्र मुखिया हैं, ज़्यादातर पावर किसके हाथ में है? तो प्रधानमंत्री के हाथ में है। पर राष्ट्रपति की सहायता के लिए मंत्रिमंडल का गठन किया जाता है और इसके हेड प्रधानमंत्री होते हैं। तो 74, 75 लगातार ही हैं, और 75 के बाद हम देखते हैं 76, 76 में महान्यायवादी। तो महान्यायवादी कौन होते हैं? तो राष्ट्रपति द्वारा महान्यायवादी की नियुक्ति की जाती है। महान्यायवादी एक विधि अधिकारी होता है, मतलब कि सीधे शब्दों में आपको बताऊं तो ये कानूनी विशेषज्ञ होते हैं जो भारत सरकार को कानूनी सलाह देते हैं। तो जैसे राष्ट्रपति सुप्रीम कोर्ट से सलाह लेते हैं, इसी प्रकार महान्यायवादी न्यायवादी होते हैं जिन्हें राष्ट्रपति नियुक्त करता है, पर जो सिफारिश होती है मंत्रिमंडल मतलब प्रधानमंत्री की सिफारिश पर ही राष्ट्रपति नियुक्त करते हैं और ये कानूनी सलाह देते हैं प्रधानमंत्री को। तो तीनों आपको याद रखने हैं। सबसे पहले तो 74 में मंत्रिमंडल, 75 में प्रधानमंत्री उसके हेड, और 76 में कानूनी सलाह ले सकते हैं। उसी प्रकार जैसे प्रधानमंत्री हैं केंद्र के लिए, तो राज्य के लिए कौन होता है? मुख्यमंत्री उसका मुखिया होता है। तो अनुच्छेद 163 में मंत्रिमंडल, सेम टू सेम। इसको याद करने की trick भी एक ही है। देखिए कैसे, जैसे मैंने आपको वहाँ पर राष्ट्रपति और राज्यपाल में क्या बताया था कि एक जोड़ना है, यहाँ पर एक एक घटाना है।
जैसे चौहत्तर हैं, क्योंकि जो अगर आपको देखा जाए प्रधानमंत्री की पोस्ट बड़ी है, मुख्यमंत्री एक स्टेप उससे नीचे ही है। आपको याद करने के लिए बता रहा हूँ, ऐसे नीचे है ना, एक स्टेप नीचे, तो बस आपको एक स्टेप नीचे घटा देना है। जैसे चौहत्तर मंत्रिमंडल है, आपको दोनों में एक एक घटा देना है। चार में से एक गया तीन, सात एक छः, और जो एक घटा है आपको एक आगे लगा देना है, एक सौ तिरसठ आ गया। ऐसे आगे पचहत्तर में भी करना है तो एक सौ चौंसठ आ जाएगा, छिहत्तर में भी करोगे तो एक सौ पैंसठ। मतलब इन तीनों से आप इन तीनों को याद कर सकते हैं। जैसे राष्ट्रपति के राज्यपाल याद कर लिया, प्रधानमंत्री का याद किया तो मुख्यमंत्री का याद कर लिया, तो तीनों साथ साथ ही हैं। मंत्रिमंडल इसमें चौहत्तर में है, अनुच्छेद एक सौ तिहत्तर में, सॉरी एक सौ तिरसठ में मंत्रिमंडल है, इसमें पचहत्तर में प्रधानमंत्री हैं, तो एक सौ चौंसठ में मुख्यमंत्री हैं, और छिहत्तर में महान्यायवादी हैं, तो एक सौ पैंसठ में महाधिवक्ता। मुख्यमंत्री के लिए महाधिवक्ता होता है, जो काम मतलब कि महान्यायवादी प्रधानमंत्री के लिए करता है, वही काम महाधिवक्ता मुख्यमंत्री के लिए करता है। और जो महा महाधिवक्ता है इनकी नियुक्ति कौन करेगा, तो जैसे वहाँ पर राष्ट्रपति करते हैं तो यहाँ पर राज्यपाल करेंगे। तो एक ही trick से आप इन तीन को छः को याद कर सकते हैं। तो प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री तो हमने देख लिए, अब हम आते हैं संसद पर, क्योंकि कानून कहाँ पर बनेंगे, संसद में। तो ये तो आपको याद ही होगा क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपने याद किया ही होगा। संसद का जो वर्णन है अनुच्छेद उन्यासी में है, सेवेंटी नाइन, और उसके बाद अस्सी और इक्यासी लगातार ही है राज्यसभा और लोकसभा। तो कई बार क्या होता है, हम इनके क्रम में मिस्टेक कर देते हैं, कई बार हम भूल जाते हैं कि अस्सी में लोकसभा आएगा या राज्यसभा आएगा। तो इसे याद करना बहुत ही सरल है और इसकी trick भी सरल है। सा से पहले संसद आएगा, रा से राज्यसभा, ला से लोकसभा, सरल। तो आप इसके इसके क्रम को याद रख सकते हैं, पहले संसद आएगा, फिर राज्यसभा आएगा, फिर लोकसभा आएगा। ये तो केंद्र के लिए होगा, उसी प्रकार राज्य में भी है। तो जैसे केंद्र में बोला संसद है, उसी प्रकार राज्य में है विधानमंडल। मतलब राज्य में कोई कानून बनाना होता है तो विधानमंडल के तहत बनता है। तो विधानमंडल और विधानमंडल में क्या होता है, विधानसभा और विधान परिषद। ज़्यादातर विधानसभा ही होती हैं और बस केवल छः राज्य ही हैं जहाँ पर विधान परिषद है। मैं आपको आपको बताऊँगा, ज़्यादातर हर जगह, हम मतलब ज़्यादातर राज्यों में विधानसभा है। जिसे आप याद कैसे करेंगे, जैसे हमने प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री को किया, मतलब प्रधानमंत्री एक स्टेप ऊपर होता है, मुख्यमंत्री नीचे, उसी प्रकार केंद्र तो ऊपर है ना और राज्य नीचे, तो इसको भी ऐसे मतलब trick बता रहा हूँ आपको, तो इसको भी ऐसे घटाना है। सेवेंटी नाइन है, आपको एक एक घटा देना है, कितना, नौ में से गए एक आठ और सात में से गए छः, और जो एक घटा है एक आगे लगा देना है, तो एक सौ अड़सठ। वहाँ पर संसद, यहाँ पर एक सौ अड़सठ। एक ही trick से देखो आप सब याद कर रहे हैं, संसद का वर्णन और यहाँ पर विधानमंडल में। उसके बाद हम देखते हैं लोकसभा। तो लोकसभा इक्यासी है, इक्यासी में भी आपको ग्यारह घटा देना है, एक में एक गया जीरो, आठ में से एक गया सात, और आगे एक जो घटा है लगा देना है एक सौ सत्तर। तो वहाँ पर लोकसभा और यहाँ पर विधानसभा, इसको भी आप याद कर सकते हैं। तो विधानसभा के बाद यह है विधान परिषद, ये मतलब हर जगह नहीं है, सिर्फ केवल छः राज्यों में है। तो छः राज्यों में है, ये भी कई बार पूछ लिया जाएगा जाता है कि बताओ कि विधान परिषद किन किन राज्यों में है। तो इसकी भी एक trick है, इसकी trick है टीबी जुकाम, क्या टीबी और जुकाम, इससे आप याद रख सकते हैं कि कहाँ कहाँ पर विधान परिषद है। टी से जैसे हो गया तेलंगाना, बी से हो गया बिहार, तेलंगाना और बिहार, जे से जम्मू कश्मीर। तो ये जम्मू कश्मीर पहले था, लेकिन अब जब से ये केंद्र शासित प्रदेश बन गया है तो यहाँ पर विधान परिषद खत्म कर दी गई है। और ये पूछा जाता है कि किस राज्य में विधान परिषद खत्म कर दिया गया है, तो याद रखिएगा अब तो केंद्र शासित बन गया ना, तो जम्मू कश्मीर। तो ये आप trick है, इसलिए मैंने आपको पूरा बता दिया, पर आपको ये भी याद होना चाहिए कि ये अब खत्म हो चुका है। आई यू, यू से उत्तर प्रदेश, के से कर्नाटक, ए से आंध्र प्रदेश और एम से महाराष्ट्र। आंध्र प्रदेश भी अब जो है अपनी विधानसभा में उसने ये प्रस्ताव पारित किया है कि हमारे यहाँ विधान परिषद को ख़त्म कर दिया जाए, पर अभी वर्तमान में ख़त्म नहीं हुई है। तो कि छः राज्यों में अभी भी है। पहले तेलंगाना, बी से बिहार, जम्मू कश्मीर ख़त्म हो गया, तो एक दो, यू से उत्तर प्रदेश तीन, के से कर्नाटक चार, ए से आंध्र प्रदेश पाँच और एम से महाराष्ट्र छः। तो मैंने आपको विधान परिषद भी बता दिए क्योंकि ये भी पूछे जाते हैं। तो हमने संसद को भी cover कर लिया trick से, और विधानमंडल, विधानसभा और विधान परिषद को भी cover कर लिया। तो संसद के कुछ और भी अनुच्छेद हैं जो पूछे जाते हैं, मैंने साथ ही cover कर दिए, उसे भी देख लेते हैं। तो हम आते हैं अनुच्छेद सौ पे। कई बार पूछा गया अनुच्छेद सौ में किसका वर्णन है? निर्णायक मत। निर्णायक मत क्या होता है कि मतलब कि अगर यदि लोकसभा में किसी मुद्दे पर वोटिंग हो रही है और जो वोटिंग है वो बराबर हो जाए, यानी कि निर्णय ना हो पा रहा हो, तो उस समय क्या होता है कि अध्यक्ष महोदय अपना निर्णायक मत देंगे। तो अध्यक्ष महोदय जिस पे अपना मत दे देंगे उसे पारित कर लिया जाएगा। मान लीजिए कि वो हाँ के पक्ष में अपनी वोट दे रहे हैं तो कानून को पारित कर दिया जाएगा, ना के पक्ष में अपनी वोट दे रहे हैं तो कानून को पारित नहीं किया जाएगा। मतलब जबकि इसको याद रखना भी आसान है। देखिए सौ है ना, मतलब जब भी फिफ्टी फिफ्टी बात आ जाए कि ना कानून का निर्णय ना हो पा रहा, फिफ्टी फिफ्टी बात आ जाए, पचास पचास सौ होते हैं, तो एक वोट जो वहाँ पर अध्यक्ष महोदय हैं उनका निर्णायक मत माना जाएगा। तो अनुच्छेद सौ में निर्णायक मत का वर्णन है। सौ के बाद देखते हैं अनुच्छेद एक सौ आठ। तो अनुच्छेद एक सौ आठ में संयुक्त अधिवेशन, अधिवेशन कब बुलाया जाता है मैं आपको बताता हूँ। मान लीजिए लोकसभा में कोई चीज़ पे बिल पर बहस चल रही है और कोई निर्णय नहीं लिया जा पा रहा है, तो क्या किया जाता है कि लोकसभा में बिल अटका पड़ा है और राज्यसभा में भी अभी पहुंचा नहीं, तो लोकसभा और राज्यसभा के दोनों की संयुक्त अधिवेशन बुलाया जाता है। ये राष्ट्रपति बुलाते हैं जब वो बहुत ही मतलब जरूरी हो कानून बनाना, तो लोकसभा और राज्यसभा दोनों को बुलाया जाता है, इसलिए संयुक्त अधिवेशन किसमें है, एक सौ आठ में। उसके बाद देखते हैं अनुच्छेद एक सौ दस, दस और अनुच्छेद एक सौ सत्रह दोनों आपको याद रखने हैं। एक सौ दस में धन अधिवेशन और एक सौ सत्रह में वित्त विधेयक। धन, इसको धन विधेयक भी कहते हैं, धन विधेयक और वित्त विधेयक। ये काफ़ी कंफ्यूजिंग है, धन विधेयक और वित्त विधेयक कई बार पूछे गए हैं। मतलब इसके पूछा क्या जाता है, इसकी डेफिनेशन पूछी जाती है, इसमें होता क्या है, ये भी पूछा जाता है कि दस में क्या है। पहले तो आप याद रखते हैं दस और धन, दस और धन, एक सौ दस में धन अधिवेशन और एक सौ सत्रह में वित्त विधेयक, धन विधेयक और वित्त विधेयक। तो धन विधेयक क्या होता है, सरल भाषा में आपको बताता हूँ कि सरकार की धन लाने की प्रक्रिया को धन विधेयक कहते हैं। मतलब सरकार के धन जुटाने की प्रक्रिया को धन विधेयक कहते हैं और जुटाए हुए धन को विकास पर खर्च करने की प्रक्रिया को वित्त विधेयक कहते हैं। ये सरल शब्दों में है। और मैं आपको थोड़ा और इसको डिफाइन करूँ तो जैसे आपको पता है विधेयक दो प्रकार के होते हैं, धन विधेयक और वित्त विधेयक। धन विधेयक सबसे पहले लोकसभा में प्रस्तुत किया जाता है, ये आपको याद रखना है कि सबसे पहले इसे कहाँ प्रस्तुत किया जाता है, लोकसभा में प्रस्तुत किया जाता है। और धन विधेयक होता क्या है, जब सरकार को टैक्स से रिलेटेड कोई बिल लाना है, मतलब टैक्स घटाना है बढ़ाना है, तो उसे धन विधेयक कहेंगे। और सरकार को बोरोइंग यानी कि कर्ज लेना है, तो जो बिल होगा, जो कर्ज लेने के लिए जो बिल पेश किया जाएगा उसे धन विधेयक कहेंगे। मतलब धन जुटाना ही है ना, बोरोइंग करना, कर्ज लेना है। और जो उस कर्ज लिए हुए धन को, मतलब जो भी सरकार ने धन जुटाया है उसको खर्चा करना है, पुल बनाना है, सड़कें बनानी है, तो वो वित्त विधेयक में होगा। तो याद रखिएगा धन विधेयक और वित्त विधेयक ये दोनों साथ साथ ही हैं। एक सौ दस में धन विधेयक है और एक सौ बारह सत्रह में वित्त विधेयक है।
उसके बाद हम देखते हैं 112 बजट, 12, देखिए इसको राइमिंग से आप याद सकते हैं, बारह बजट, बारह बजट, दो बार बोलेंगे याद आएगा। अनुच्छेद 112 बजट, ये भी आपको बजट पता ही होगा कि एक साल का पूरा मतलब जो लेखा जोखा होता है सरकार की यहाँ पर खर्च करेगी, कहाँ से इनकम आएगी, सब बजट में पेश किया जाता है। मतलब उसमें। और 112 के बाद है अनुच्छेद 116। तो जब सरकार बजट पेश करती है तो कई कुछ खर्चे उसमें रह जाते हैं, जो कुछ खर्चों का वर्णन है फिर सरकार बाद में क्या कहते हैं ये तो नहीं करेगी, बाद में एक साल के बाद फिर बजट आएगा तब पेश करेगी, बीच में ही बजट नहीं होता उसके बीच में ही अलग से बिल के रूप में लाकर संक्षेप में एक बिल पर पास करा लिया जाता है, जिसे लेखानुदान कहते हैं। तो इस पहले बजट पेश होगा, बजट में अगर मतलब कुछ रह गया, कुछ खर्चे का वर्णन नहीं है तो लेखानुदान में एक अनुच्छेद 116, तो आपको ये याद रखना है। उसके बाद हम देखते हैं, अब हमने प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री, राज्यपाल, उपराज्यपाल सब कवर कर लिए। अब हम आते हैं सुप्रीम कोर्ट, हाई, हाई कोर्ट पर, संसद भी हो गया कवर। इस प्रकार आपको पढ़ते जाना क्रम वाइज, इससे आपको याद रहेंगे। अब सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट को देखते हैं तो 124 में सुप्रीम कोर्ट का गठन होगा और 131 में सुप्रीम कोर्ट के अधिकार हैं। तो 124 में क्या है, सुप्रीम कोर्ट का गठन होगा भारत में, और 131 में सुप्रीम कोर्ट के अधिकार हैं, और 148 में सीएजी की नियुक्ति। तीनों आपको याद रखने हैं, तीनों सुप्रीम कोर्ट से रिलेटेड मैंने पहले उठाए हैं, 124, 131 और 148। पहले सुप्रीम कोर्ट का गठन होगा, 131 में बताया कि सुप्रीम कोर्ट की क्या पावर है, कहाँ कहाँ उसका अधिकार क्षेत्र है, और 148 में है कि कैग की नियुक्ति। तो क्या क्या होता है, कैग की फुल फॉर्म है कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल, और इसकी नियुक्ति भी राष्ट्रपति द्वारा ही की जाती है। इनका काम क्या है कि सरकार द्वारा जो भी खर्चा किया गया, व्यय किया गया है, उसका लेखा जोखा करना है कि सरकार ने जो खर्चा किया, जो घोटाले वगैरह होते हैं कहाँ से पता चलते हैं, वो कैग की रिपोर्ट से ही पता करते चलता है। जैसे टू जी घोटाला हुआ, जो भी घोटाले में स्पेक्ट्रम घोटाला हुआ, ये कैग ही रिपोर्ट अपनी पेश करती है, उसी द्वारा ये सब उजागर होता है कि कहाँ पर कितना घोटाला हुआ। तो और इस समय अगर मैं आपसे पूछूं कि कैग कौन है, हमारे कंट्रोलर और ऑडिटर जनरल कौन है, तो गिरीश चंद्र मुर्मू जी हैं कैग, ये भी याद रखना। उसके बाद हम देखते हैं, हमने सुप्रीम कोर्ट देख लिया, 1 2 4 और 2 1 4 हाई कोर्ट है, 1 2 4 सुप्रीम कोर्ट है और 2 1 4, ऐसे आप पढ़ेंगे तो याद रहेगा। 2-3 बार वीडियो को देख लेना, आपको पूरा कभी भूलेगा नहीं। तो अनुच्छेद 214 क्या है कि इसमें बताया गया कि राज्य में एक हाई कोर्ट जरूर होगा, और अनुच्छेद 216 में बताया गया है कि हाई कोर्ट का गठन करना है। पहले बताया कि राज्यों के लिए हाई कोर्ट होगा, और इसमें 216 में क्या है कि हाई कोर्ट का गठन करना है, कैसे होगा वो बताया गया है। तो हमने सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट देख लिया। अब हम देखते हैं, एक मैंने हेड बनाया केंद्र राज्य संबंध। इसमें जितने भी अनुच्छेद हैं ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, ये अलग से पूछे जाते हैं। आपको पहले दो दो करके याद रखने हैं, दो सौ उनचास, दो सौ पचास। तो दो सौ उनचास में क्या है कि राज्य सूची विषय पर कानून बनाने की शक्ति। तो राज्य सूची विषय क्या होता है, मैं आपको बताता हूँ कि राज्य सूची मतलब है कि वह विषय जिस पर राज्य कानून बनाता है। राज्य सूची विषय कुछ विषय होते हैं ना जिस पर सिर्फ राज्य कानून बना सकता है, कुछ पर सिर्फ केंद्र कानून बना सकता है, पर जो राज्य सूची विषय है इसमें सिर्फ राज्य कानून बनाता है। पर और मतलब कि विधानमंडल में कानून बनता है, वहाँ यहाँ केंद्र द्वारा बनाया गया तो संसद में बनता है, और मुख्य मतलब राज्य का विधानमंडल में बनता है। पर कुछ विषय हैं जिस पर संसद भी कानून बना सकती है, उसे दो सौ अनुच्छेद दो सौ उनचास में रखा गया है कि जो कुछ विषय हैं जिस पर क्या है केंद्र भी कानून बना सकते हैं। और 250 में क्या है कि आपातकाल के दौरान, जब आपातकाल इमरजेंसी लग जाए उस दौरान भी राज्य सूची के कुछ विषयों पर कानून बनाने की शक्ति केंद्र के पास है। तो दोनों यहाँ रखिएगा, दो सौ उनचास और दो सौ पचास। दो सौ पचास में आपातकाल के दौरान और दो सौ उनचास मतलब नॉर्मल टाइम पे।
उसके बाद देखते हैं दो सौ बासठ। कई बार ये पूछा गया है नदी जल विवाद। नदी जल विवाद का वर्णन किसमें? दो सौ बासठ। कई बार आप देखते हैं ना कि दो राज्यों के बीच में नदी के जल पर विवाद हो जाता है। जैसे कि अब कोई भी नदी है, वो एक ये तो नहीं देखेगी यूपी यहीं पर रुक जाएगी, वो आगे भी दूसरे राज्य में जाती है ना, तो उसके पानी के लिए विवाद हो जाता है कि कितना पानी कोई तो एक राज्य मान लो बांध बना लेता है, वो पानी रोक लेता है, तो दूसरा राज्य विवाद खड़ा कर देता है कि हमें पानी प्रॉपर नहीं मिल रहा। तो ये नदी जल विवाद का निपटारा किसमें होता है? तो इसका दो सौ बासठ में वर्णन किया गया है। इस कौन सा अनुच्छेद है? दो सौ बासठ। और दो सौ बासठ और दो सौ तिरसठ आपको साथ में याद रखने हैं। दो सौ तिरसठ में क्या? अंतर्राज्यीय परिषद, मतलब अंतर्राज्यीय विवाद इसमें है कि दो राज्यों के बीच कोई विवाद हो जाए तो उसे कैसे सुलझाना है और उस पर संसद कानून बना सकती है। याद रखना, इसमें भी संसद कानून बना सकती है। तो दो सौ बासठ में नदी जल विवाद है और दो सौ तिरसठ में अंतर्राज्यीय परिषद है। उसके बाद आते हैं हम दो सौ अस्सी, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वित्त आयोग। तो दो सौ अस्सी में क्या है? वित्त आयोग है। तो वित्त आयोग का काम क्या है? केंद्र और राज्यों के बीच जो है कर का वितरण करना है, जो टैक्स है उसका वितरण करना है केंद्र और राज्यों के बीच में। इसमें पंद्रहवां वित्त आयोग चल रहा है, याद रखिएगा। और जो पंद्रहवें वित्त आयोग है इसके अध्यक्ष कौन है? तो इसके अध्यक्ष हैं एन के सिंह। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। जो वित्त आयोग है इसके अध्यक्ष कौन है? तो एन के सिंह है और पंद्रहवां वित्त आयोग है। उसके बाद हम चलते हैं तीन सौ बारह। तो तीन सौ बारह अनुच्छेद में क्या है article में? अखिल भारतीय सेवा। अखिल भारतीय सेवा के अधीन क्या क्या आता है आपको पता होगा, तीन चीज़ें आते हैं, एक आई ए एस, एक I P S और एक I F S. और ज़्यादा जोर देना I F S पे, क्योंकि यहीं पर आपसे गलती होगी। क्या गलती होगी? क्वेश्चन ये आया था कि अखिल भारतीय सेवा में निम्नलिखित कौन सी सेवाएं आती हैं, तो आपको चार ऑप्शन दिए हैं, एक आई ए एस, एक I P S, एक I F S और I F S दो बार दिया होगा, मतलब फुल फॉर्म दी होगी। एक I F S की फुल फॉर्म होती है इंडियन फॉरेस्ट सर्विस और एक होती है इंडियन फॉरेन सर्विस। तो याद रखिएगा जो ये वाला I F S है उसमें है इंडियन फॉरेस्ट सर्विस, कौन सा? वन विभाग वाला। तो या बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन भी पूछा गया इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि जो अखिल भारतीय सेवा में ये जो I F S आ रहा है ये इंडियन फॉरेस्ट सर्विस वाला है, ना कि फॉरेन सर्विस वाला, ये आप याद रखिएगा। उसके बाद आते हैं तीन सौ पंद्रह, तो संघ एवं राज्य के लिए लोक सेवा आयोग, मतलब कि जो यूपीएससी के एग्जाम होते हैं, आपको पता नहीं यूपीएससी का वर्णन किसमें है? तीन सौ पंद्रह में। राज्य संघ के लिए मतलब केंद्र के लिए और राज्य के लिए पीसीएस, कई राज्यों में इसका पीएससी भी कहा जाता है और पीसीएस। तो इसका वर्णन कहाँ पर है? अनुच्छेद तीन सौ पंद्रह में। तीन सौ बारह में अखिल भारतीय सेवा जिसमें तीन सेवाएं आती हैं और तीन सौ पंद्रह में यूपीएससी का। तो केंद्र और राज्य के बाद अब हम आते हैं, हमने संसद भी देख लिया, प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री सब कुछ हो गए। अब आते हैं निर्वाचन में, मतलब चुनाव भी तो होने जरूरी है, तभी तो ये सब चुने जाएंगे। तो निर्वाचन आयोग, तो अनुच्छेद तीन सौ चौबीस के तहत निर्वाचन आयोग का गठन किया गया। इलेक्शन कमीशन का किसके तहत? तीन दो चार, दो, तीन दो चार। तो उसके बाद आते हैं राज्य भाषा, और अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस के तहत हिंदी हमारी राज्य भाषा है। याद रखिएगा राज्य भाषा कहा है मैंने, राष्ट्रभाषा नहीं। अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस के तहत हिंदी जो हमारी है राज्य भाषा है। और कौन सी लिपि? तो देवनागरी लिपि है।
उसके बाद ये है सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट आपातकाल, हर बार पूछे जाते हैं एग्जाम में, और तीनों याद करने में बहुत ही सरल हैं। तीन सौ बावन, उसमें चार जोड़ा तीन सौ छप्पन, उसमें चार जोड़ा तीन सौ साठ, बावन चार छप्पन चार साठ। तो तीन सौ बावन में क्या है? राष्ट्रीय आपातकाल। तो तीन सौ बावन में क्या है? राष्ट्रीय आपातकाल। जब देश में जब राष्ट्रीय आपातकाल कब लगता है? जब देश में दूसरे देश से युद्ध हो जाए और या कोई आंतरिक विद्रोह हो जाए पूरे अपने भारत में, देश में आंतरिक विद्रोह बड़े पैमाने पर हो जाए, तब राष्ट्रीय आपातकाल लगा दिया जाता है। गांधी के समय भी लगा था, इमरजेंसी लगी थी ना। तो जब देश में दूसरे देश से या तो युद्ध हो रहा हो, जैसे चाइना के साथ युद्ध हुआ उस समय इमरजेंसी लगी थी, या पूरा आंतरिक विद्रोह हो गया हो बड़े पैमाने पर, तब राष्ट्रीय आपातकाल लगता है। और तीन सौ बावन के बाद तीन सौ छप्पन, तीन सौ छप्पन में क्या है? राष्ट्रपति शासन। जब किसी राज्य की मतलब संसदीय व्यवस्था पूरी तरह खत्म हो जाए तो वहाँ पर राष्ट्रपति शासन लग जाता है। और किसी राज्य की सरकार भी गिर जाए और जब तक चुनाव ना हो तब भी आपको पता है राष्ट्रपति शासन लगा दिया जाता है। तो बावन में राष्ट्रपति आपातकाल, सॉरी राष्ट्रीय आपातकाल पूरे भारत में, और छप्पन में राष्ट्रपति शासन। और छप्पन के बाद आता है तीन सौ साठ वित्तीय आपातकाल। तो वित्तीय आपातकाल क्या है? जब देश की इकोनॉमिकल कंडीशन, आर्थिक जो व्यवस्था है वो बहुत ख़राब हो जाए, तब वित्तीय आपातकाल लग जाता है। पर याद रखिएगा अभी तक भारत में एक बार भी वित्तीय आपातकाल नहीं लगा है। तो आपसे एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि बताइए कि निम्नलिखित में से कौन सा आपातकाल अभी तक नहीं लगा है। तो याद रखिएगा तीन सौ साठ में जो है वित्तीय आपातकाल भारत में अभी तक नहीं लगा है। राष्ट्रपति शासन तो बहुत बार लग चुका है और राष्ट्रीय राष्ट्रीय आपातकाल भी लग चुका है, लेकिन अभी तक वित्तीय आपातकाल नहीं लगा है। उसके बाद हम देखते हैं कि संविधान तो बन गया, लेकिन संविधान में संशोधन भी होना जरूरी है कि नए अगर मान लो कोई कोई बदलाव करना है वो भी तो जरूरी है। और मैंने पीछे पिछली video में जो संविधान के स्रोत हैं, मतलब कहाँ कहाँ से संविधान लिया गया है, पूरा स्पेशल आपको ये बताया कि जो संविधान का संशोधन है कहाँ से लिया गया था, आपको याद होगा। तो अगर आपने पिछली video देखी होगी तो, तो साउथ अफ्रीका से लिया गया था कि संविधान में संशोधन किया जाना है। तो आपने अगर वो video नहीं देखी तो देख लेना। तो अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में है कि संविधान में संशोधन किया जा सकता है। इसका वर्णन किसमें है? अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ, तीन दो छः, छः दो आठ, तीन सौ अड़सठ में। अब कुछ लास्ट बचे हैं, अन्य महत्वपूर्ण है, इससे भी हम पढ़ लेते हैं क्योंकि बाकी सब हेड के अंदर थे। मैंने राष्ट्रपति के अंदर कुछ था, कुछ मुख्यमंत्री के, ये कुछ बचे हुए थे और ये पूछे गए इसलिए मैंने इसे अलग से cover कर लिया, बस लास्ट ही है। तो अनुच्छेद सत्रह में है अस्पृश्यता का अंत, मतलब कि छुआछूत का अंत, ये किसमें है? अनुच्छेद सत्रह में, article सेवनटीन। उसके बाद आता है अनुच्छेद उनतीस। तो उनतीस में क्या है? अल्पसंख्यक हितों का संरक्षण, काफ़ी बार पूछा गया है कि प्रोटेक्शन ऑफ माइनॉरिटी, अल्पसंख्यक हितों का संरक्षण किसमें है? तो अनुच्छेद उनतीस में है। तो इसे आप कैसे याद रख सकते हैं? बस उन्हीं नंबरों से खेलिए। उनतीस धोखी में तो मैंने आपके दिमाग में फिट कर दी, क्या है कि आदमी गिड़गिड़ा रहा है, झुका हुआ है। देखिए जब तक अल्पसंख्यक थे पहले उनके लिए कोई कानून नहीं था, बेचारे झुके हुए थे। तो जैसे उनके लिए कानून आया वो खड़े हो गए। नो क्या बता रहा है आपको कि वो पूरा एकदम सीना तान के खड़ा है, पहले गिड़गिड़ा रहे थे। तो ये इससे मतलब अनुच्छेद जो उनतीस है अल्पसंख्यक के हितों के संरक्षण करने के लिए है। नंबर से आप खेलिए, इससे आपको याद रहेगा।
उनतीस के बाद देखते हैं अनुच्छेद चालीस। चालीस में क्या है कि पंचायत राज प्रणाली, इसका वर्णन अनुच्छेद चालीस में है। अब लास्ट में देखते हैं अनुच्छेद बत्तीस, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है मैं आपको बताता हूँ। अनुच्छेद बत्तीस के पहले ये जान लेते हैं। तो संविधान, संवैधानिक उपचारों का अधिकार, और इसे heart and soul of Indian constitution भी कहा जाता है। Heart and soul of Indian constitution इसे क्यों कहा जाता है? तो अनुच्छेद बत्तीस में ये कहा गया है कि अगर किसी भी आदमी का, चाहे आम आदमी हो, और उसके अगर फंडामेंटल राइट्स यानी कि मौलिक अधिकारों का हनन हो रहा हो, तो सीधा इसके लिए वो केस सुप्रीम कोर्ट में फाइल कर सकता है। जिसके खिलाफ मतलब केस में कहाँ डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट में जा सकता है अगर उसके मौलिक अधिकारों का हनन हो रहा हो। इसलिए इसे heart and soul of Indian constitution कहा गया है। किसे? Article thirty two. तो ये video आज यहीं पर ख़त्म होती है। कैसी लगी आपको ये वीडियो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। धन्यवाद।